इस वीडियो में बात करेंगे CSC के 10 ऐसे सर्टिफिकेट के बारे में जो सर्टिफिकेट अगर किसी भी CSC VLE के पास है तो वो अपने ब्लॉक के सबसे सफल वैली बनेंगे। साथ ही उसके ब्लॉक में जितने भी काम होते हैं CSC के ज़रिए से वो सारे काम सबसे पहले उसी वैली को मिलेगा। अगर किसी भी CSC VLE के पास ये 10 सर्टिफिकेट है, इन 10 सर्टिफिकेट का एग्ज़ाम कंप्लीट करके ये सर्टिफिकेट लिए हैं CSC के थ्रू, तो उनको CSC में आने वाले जितने भी सर्विसेज है सबसे पहले उन्हें ही मिलेंगे। साथ ही उसके ब्लॉक स्तर में जो भी काम होता है जो कि CSC के ज़रिए होता है वो सारे काम सबसे पहले उन्हीं वैली को दिया जाएगा। तो चलिए आप लोगों को दिखाते हैं कि कौन-कौन सी सर्टिफिकेट आप लोगों के पास होना चाहिए, तभी जाकर आप अपने ब्लॉक का काम सबसे पहले ले सकते हैं या फिर CSC में आने वाला कोई भी सर्विसेज सबसे पहले आपको मिलेगा। तो सबसे पहले हमने एक नंबर पर रखा है TSC certificate. TSC certificate आप लोगों को सभी वैली को मालूम ही होगा कि टीएससी रजिस्ट्रेशन करने के बाद ही आप CSC रजिस्ट्रेशन करते हैं, इसके बाद ही आपको CSC सेंटर मिलता है। लेकिन बिना टीएससी एग्ज़ाम दिए ही CSC रजिस्ट्रेशन हो जाता है और आपको CSC भी मिल जाता है, लेकिन आपको टीएससी एग्ज़ाम दे देना चाहिए और ये वाला सर्टिफिकेट आपको लेना चाहिए जो कि TSC certificate कहा जाता है। इसके बाद चलिए हम दो नंबर सर्टिफिकेट आप लोग को दिखाते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके पास CSC certificate भी होना चाहिए। जितने भी CSC VLE है वो लोग तो जानते होंगे कि CSC certificate कहाँ से डाउनलोड किए जाते हैं और ये सर्टिफिकेट आपको डाउनलोड करके रखना चाहिए। सभी वैली के पास CSC certificate होना चाहिए। तीसरा नंबर सर्टिफिकेट आप लोगों को दिखाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं CSC एकेडमी, ये basic computer course BCC course का सर्टिफिकेट है। ये भी सर्टिफिकेट सभी वैली के पास होना चाहिए। इसमें अगर बीसीसी कोर्स का सर्टिफिकेट वैली के पास है तो इससे ये पता चलता है कि कंप्यूटर से रिलेटेड कोई भी छोटी-मोटी जानकारी आप रखते हैं और आप कंप्यूटर से रिलेटेड जितने भी काम होते हैं वो काम आप बेसिक काम वो कर सकते हैं। तो ये भी सर्टिफिकेट CSC VLE के पास होना चाहिए। अगर किसी वैली ने बीसीसी कोर्स नहीं किया है तो जल्दी अपना बीसीसी कोर्स कंप्लीट करके बीसीसी का सर्टिफिकेट ले लीजिए। इसके बाद चलिए चार नंबर में हम आप लोगों को दिखाते हैं कि कौन सा सर्टिफिकेट हमने रखा है। तो चार नंबर में यहाँ पर आप देख सकते हैं IRDA rap certificate. ये सर्टिफिकेट तो 100% सभी वैली के पास होना चाहिए। चार नंबर पर यहाँ आप देख सकते हैं IRDA rap certificate. Rap या आईएनएस का सर्टिफिकेट सभी वैली के पास होना चाहिए। अगर किसी भी वैली के पास रैप या आईएनएस का सर्टिफिकेट नहीं है तो उसके डिजिटल सेवा पोर्टल में इंश्योरेंस का सर्विस एक्टिवेट नहीं हुआ होगा। साथ ही अगर उसने रैप या आईएनएस का सर्टिफिकेट नहीं लिए हैं तो उसके डिजिटल सेवा पोर्टल में ये मार्क यहाँ पर जो देख रहे हैं ये मार्क उसको देखने को नहीं मिलेगा। इसका पहचान यही है कि आपने रैप या आईएनएस पास किए हैं और आपके डिजिटल सेवा पोर्टल पर इंश्योरेंस सर्विसेज एक्टिवेट कर दिए गए हैं। तो सभी वैली को रैप या आईएनएस का सर्टिफिकेट लेना चाहिए, जो कि यहाँ पर हम जो ये सर्टिफिकेट दिखा रहे हैं ये रैप का है और आईएनएस का आप लोगों को दिखा दे रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं रैप या आईएनएस दोनों में से आप दोनों में से कोई एक सर्टिफिकेट आपको लेना चाहिए। अगर आप दोनों ले लेते हैं रैप या आईएनएस तो इसमें भी बहुत ही अच्छा है। अगर आप आईएनएस का सर्टिफिकेट लेते हैं तो फिर भी आपके डिजिटल सेवा पोर्टल पर इंश्योरेंस सर्विस एक्टिवेट कर दिए जाते हैं और यहाँ पर ये जो लोगो आप देख रहे हैं इसे भी ऐड कर दिए जाते हैं। तो रैप या आईएनएस सर्टिफिकेट दोनों में से एक आप ले सकते हैं या फिर आप दोनों ले लेते हैं तो इसमें भी बहुत अच्छा है। इसके बाद चलिए हम आप लोगों को छः नंबर सर्टिफिकेट के बारे में दिखाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आई आई बी एफ सर्टिफिकेट है। तो आई आई बी एफ सर्टिफिकेट जिन भी वैली के पास नहीं है उसको आई आई बी एफ सर्टिफिकेट ले लेना है, क्योंकि अगर CSC के थ्रू कोई भी वैली बीसी का काम करना चाहता है, बैंक बीसी ओपन करना चाहता है सीएसपी सेवा, तो उसके पास आई आई बी एफ सर्टिफिकेट होना चाहिए। हालांकि बिना आई आई बी एफ सर्टिफिकेट के बीसी के लिए रजिस्ट्रेशन हो जाता है, लेकिन अगर आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो गया है, आपका बीसी अप्रूवल हो गया है, इसके बाद आपको आई आई बी एफ सर्टिफिकेट देना ज़रूरी है, इसका डिटेल्स आपको अपडेट करना ज़रूरी है। तो सभी वैली के पास आई आई बी एफ सर्टिफिकेट होना चाहिए, इससे आप बीसी का काम, बैंक बीसी का काम ले सकते हैं। इसके बाद चलिए हम सात नंबर सर्टिफिकेट के बारे में आप लोग को दिखाते हैं। सात नंबर में हमने रखा है आधार सुपरवाइजर सर्टिफिकेट या फिर ऑपरेटर सर्टिफिकेट। ये nseit के द्वारा जारी किया गया सर्टिफिकेट है। ये आधार ऑपरेटर सर्टिफिकेट जारी करता है और आधार सुपरवाइजर सर्टिफिकेट जारी करता है। अगर ये सर्टिफिकेट किसी भी बेली के पास है तो आप CSC के थ्रू आधार सेंटर ले सकते हैं। इस सर्टिफिकेट के बिना आप CSC के थ्रू आधार सेंटर नहीं ले सकते हैं। हालांकि अभी CSC के थ्रू आधार सेंटर मिलना बंद हो चुका है, क्योंकि CSC का टारगेट बीस हज़ार आधार सेंटर खोलना था, जो कि ओपन हो चुका है। अगर भविष्य में कभी भी आपको CSC के थ्रू आधार सेंटर लेना है और अगर CSC के थ्रू और एक नया टारगेट आता है आधार सेंटर ओपन करने में, तो ये सर्टिफिकेट आपको काम आएगा। इसके बाद चलिए हम आप लोगों को दिखाते हैं आठ नंबर सर्टिफिकेट। आठ नंबर में हमने यहाँ पर रखा है साइबर सिक्योरिटी सर्टिफिकेट। ये सर्टिफिकेट सभी वैली के पास होना चाहिए, अगर नहीं है तो आप जल्दी साइबर सिक्योरिटी कोर्स करके ये सर्टिफिकेट ले लेना है, क्योंकि आप CSC के काम करते हैं, जो भी CSC डिजिटल सेवा पोर्टल में काम करते हैं, इसमें साइबर सिक्योरिटी से रिलेटेड आपको जानकारी होना चाहिए और आपके पास साइबर सिक्योरिटी का सर्टिफिकेट होना चाहिए। इसके बाद चलिए हम आप लोगों को नौ नंबर सर्टिफिकेट के बारे में दिखाते हैं। तो नौ नंबर में हमने रखा है CSC academy certificate. CSC academy certificate रखने से क्या होता है कि अगर आप ऑनलाइन कोर्सेज करवाना चाहते हैं स्टूडेंट का या फिर किसी का भी ऑनलाइन कोर्सेज कंप्लीट करवाना चाहते हैं तो आपके पास CSC एकेडमी सर्टिफिकेट होना चाहिए। CSC एकेडमी सर्टिफिकेट हालांकि उतना मैंडेटरी नहीं है, उतना ज़रूरी नहीं है, लेकिन अगर vle चाहे तो CSC एकेडमी का सर्टिफिकेट भी ले सकता है। तो यहाँ नौ नंबर तक हो गया। इसके बाद दस नंबर में हमने रखा है CSC आइडेंटिटी कार्ड। हालांकि दस नंबर में आइडेंटिटी कार्ड रखा है क्योंकि CSC क्योंकि CSC certificate और CSC आइडेंटिटी कार्ड एक ही है, लेकिन ये आइडेंटिटी कार्ड आप कहीं पर भी यूज़ कर सकते हैं बिना सर्टिफिकेट ले जाकर। तो दस नंबर में CSC आइडेंटिटी कार्ड आपको सीएस आप कैसे CSC certificate डाउनलोड करते हैं वहीं पर आप CSC आइडेंटिटी कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। ये उतना मैंडेटरी नहीं है, लेकिन दस नंबर सुनने में अच्छा लगता है, CSC के टॉप टेन सर्टिफिकेट सुनने में अच्छा लगता है, इसीलिए हमने दस नंबर में CSC आइडेंटिटी कार्ड रख दिया है। तो आप चलिए बात करते हैं कि ये सारे सर्टिफिकेट, ये सारे एग्ज़ाम कहाँ से और कैसे कंप्लीट कर सकते हैं। तो इसके बारे में एक कंप्लीट पोस्ट आपको देखने को मिल जाएगा। इस वेबसाइट का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ से आप ये सारे कोर्सेस, ये सारे सर्टिफिकेट के बारे में जानकारी ले सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं CSC VLE certificate, CSC VLE certificate top five certificate, यहाँ नीचे टॉप फाइव सर्टिफिकेट के बारे में बताया गया है। और भी नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको और टॉप फाइव सर्टिफिकेट के बारे में जानकारी मिल जाएगा। तो इस वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पर आकर आप बहुत सारे सर्टिफिकेट के बारे में जानकारी ले सकते हैं, कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, कैसे एग्जाम देना है और कैसे इस ये सारे सर्टिफिकेट आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो जिन भी vle भाइयों के पास ये सारे सर्टिफिकेट है तो उसे CSC के थ्रू सभी काम बहुत ही जल्दी और बहुत ही फास्ट मिलेंगे। साथ ही अपने पंचायत, अपने ब्लॉक के सभी काम उन्हीं को दिए जाएंगे जो ये सर्टिफिकेट रखते हैं। ये सारे क्वालिफिकेशन जिस vle के पास है उन्हीं को अपने पंचायत के, अपने ब्लॉक के काम सबसे जल्दी मिलेंगे। तो आशा करते हैं कि इस वीडियो की जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी और वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही हमारे इस चैनल में नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ऐसी और भी आने वाली अपडेट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।